हेलो दोस्तों, कैसे हैं? गुड इवनिंग। आज हम लोग अपने Mensuration का नेक्स्ट सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं। हम लोग पिछले सेशंस में क्या देखे, पार्ट वन और पार्ट टू में Mensuration का कुछ बेसिक्स इंफॉर्मेशन हम लोग पढ़े। पार्ट वन में हम लोग क्या पढ़े? पार्ट वन में हम लोग टू डी फिगर्स जो भी होते हैं, जैसे triangle, क्वाड्रिलेटरल मतलब त्रिभुज, चतुर्भुज, हमारा वृत्त, हमारा समानांतर चतुर्भुज, parallelogram, इन सब के बारे में पढ़े थे। जो हमारा पार्ट टू था उसमें हम लोग थ्री डी फिगर्स के बारे में पढ़े, जैसे हम लोग क्यूब के बारे में पढ़े, cuboid के बारे में पढ़े, बेलन के बारे में पढ़े, शंकु पढ़े, हमारा गोला पढ़े, इन सब के बारे में हम लोग उसका T S A, C S A, volume सब के बारे में निकालना हम लोग सीखे दोस्त। आज हम लोग उसके कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में सीखेंगे। ये प्रॉब्लम्स हमारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, जो पिछला किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है, या तो वो हमारा आ, क्या बोलते हैं उसको, किसी एसएससी का एग्जाम में आया हुआ है, या फिर क्लर्क के एग्जाम में आया हुआ है, या किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है दोस्त। हम लोग एक एक करके जो हम लोग पढ़े हैं उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस हम चुन के लाए हैं आपको समझाने के लिए। ध्यान से देखेंगे और हम लोग यहाँ पर एक एक करके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सारा फार्मूला आप अपने दिमाग में रखिएगा जो हम लोग समझे हैं, और उसके बाद हम लोग यहाँ पर अटेम्प्ट करेंगे दोस्त, ठीक है। चलिए अब एक एक करके हम लोग फार्मूला को समझते हैं दोस्त। चलिए हमारा जो पहला फार्मूला है, पहला जो प्रॉब्लम है, यदि एक आयताकार खेत की लंबाई में 50% की वृद्धि कर दी जाए, ठीक है, ये सारा क्वेश्चंस को हम आपके वीडियो में डाल देंगे, अपने उस पार्टिकुलर पोजीशन पे इसका हम क्लिप डाल देंगे, बट हम आपको समझा रहे हैं। यदि एक आयताकार खेत की लंबाई में 50% की वृद्धि कर दी जाए जबकि इसकी चौड़ाई अपरिवर्तित रखी जाए, मतलब चौड़ाई में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, सिर्फ लंबाई में 50% की वृद्धि कर जाए, तो इसके क्षेत्रफल में क्या होगा, ठीक है। तो जैसे सबसे पहला हम लोग बनाते हैं तरीके से, क्वेश्चन बोलता है कि आयताकार खेत की लंबाई में 50%, अगर आयताकार खेत है मेरा ये, अगर मान लेते हैं ये लेंथ है और ये ब्रेथ है, ठीक है, लेंथ और ब्रेथ है, तो लेंथ क्या है और ब्रेथ क्या है, तो इसका एरिया क्या होगा हमारा, इसका एरिया हो जाएगा एल इंटू बी हो जाएगा। अब बोलता है लंबाई में 50% वृद्धि किया जाए, यानी लंबाई ये है, लंबाई में अगर 50% वृद्धि कर देंगे तो क्या हो जाएगा, लंबाई में अगर 50% की वृद्धि कर देंगे तो क्या होगा, L plus fifty percent of L, यही होगा। अगर इसको आप सॉल्व कर दें तो क्या हो जाएगा, L plus fifty upon hundred into L, पचास दूना सौ, अगर इसको हम लोग ले लेंगे एल अपॉन टू जोड़ के करेंगे तो दोस्त थ्री अपॉन टू एल आएगा, ठीक है। वृद्धि ये हो गई, तो नया क्षेत्रफल क्या होगा, न्यू एरिया क्या होगा, न्यू एरिया क्या होगा, एल इंटू बी हम लोग लिखते हैं, तो एल के जगह पर क्या लिखेंगे, थ्री बाई टू एल। क्यों, ये नया वाला एल तो ये आया ना दोस्त, फिफ्टी परसेंट इंक्रीमेंट के बाद जो एल आया ये हुआ, बी यानी कि इसका, इसका एरिया कितना हो गया, three upon two L B, ये नया एरिया हो गया। तो ज़्यादा है कि कम है, यहाँ पर देखिए एल बी है और यहाँ पर कितना है, three by two L B है। तो इंक्रीमेंट कितने का हुआ, इंक्रीमेंट कितना का हुआ, जो हमारा वृद्धि हुआ कितना का हुआ वृद्धि, इंक्रीमेंट कितना का हुआ, three upon two L B minus L B, इसमें से हम लोग इसको माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, आ जाएगा ये, अगर इसको माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, three L B minus two L B, L C M ले लेंगे दोस्त, एल बी सी एम लेंगे तो three L B minus two L B upon two, तो क्या हो जाएगा L B upon two. Clear है, ये हमारा हो गया इंक्रीमेंट। अब क्वेश्चन बोलता है कि इसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, तो प्रतिशत कैसे निकालेंगे दोस्त, प्रतिशत कैसे निकालते हैं हम लोग, कैसे निकालते हैं, लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य निकालते हैं ना। तो लाभ क्या हुआ हमारा, L B upon two, L B upon two लाभ हो गया इंटू हंड्रेड बटा क्रय मूल्य कैसे निकालते हैं दोस्त, क्रय मूल्य हमारा मतलब जो बेस एरिया है वो बेस एरिया क्या है, एल बी है। कैसे निकल गया, L B into hundred upon two into L B, L B से एल बी कट गया, टू से फिफ्टी, यानी कि फिफ्टी परसेंट, याद रखिएगा दोस्त, ठीक है। इस तरह से हम लोग फाइंड आउट करेंगे। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है दोस्त, ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया। हम इसको इरेज नहीं कर रहे हैं दोस्त, क्वेश्चन बता दे रहे हैं। उसके बाद आप लोग क्या करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे या फिर नोटबुक से लेकर बैठेंगे, हम जैसे सॉल्व कर रहे हैं आप लोग भी उसके से बनाएंगे। अगला क्वेश्चन है, 10.5 सेंटीमीटर अर्धव्यास वाला एक धातु का गोला है, ठीक है, क्या है, 10.5 सेंटीमीटर। पहले का करके हम समझते हैं, ये प्रॉब्लम खत्म हो गया दोस्त, इसको हम ऐसा है, ठीक है। अब दूसरा सवाल हम लोग सॉल्व कर रहे हैं इसको। इसमें बोलता है क्या कि 10.5 सेंटीमीटर वाला अर्धव्यास वाला, अर्धव्यास मतलब उसका रेडियस, क्लियर है। एक धातु का गोला है, गोला है मतलब बोले तो मान लेते हैं यही मेरा गोला है, अर्धव्यास है कितना है, 10.5 सेंटीमीटर, 10.5 सेंटीमीटर एक गोला है, और इसको पिघलाकर क्या बना दिए, लंबवृत्तीय शंकु। क्या बना दिए दोस्त, लंबवृत्तीय शंकु बना दिए, और उसका आ, आधार का अर्धव्यास यानी कि उसका रेडियस कितना दे दिया हुआ है, 3.5 सेंटीमीटर। क्लियर है, एक शंकु है ना, यस, लंबवृत्तीय शंकु है, शंकु है, इसका रेडियस कितना दिया हुआ है, 3.5 सेंटीमीटर। इसको पिघला कर ये बनाया गया, तो बोलता है कितना शंकु बनेगा, इस प्रकार के बनने वाले शंकुओं की संख्या क्या होगी। अब शंकु की संख्या कैसे निकलेगी दोस्त? अब एक चीज ध्यान रखिएगा, कॉन्सेप्ट क्या बोलता है कि ये इसको पिघला कर ये बनाया गया है, इसको पिघला कर ये बनाया गया है, मतलब मटेरियल तो उतना ही रहेगा ना, जितना मटेरियल का ये मेरा गोला है उतना ही मटेरियल का मेरा शंकु भी रहेगा। जैसे मान लेते हैं एक बड़ा सा लड्डू है, बड़ा सा लड्डू है, उसको तोड़कर छोटा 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 हम लोग लड्डू बनाएंगे। अरे तो जो क्वांटिटी है लड्डू का वो तो उतना ही रहेगा ना, भले वो छोटा छोटा हो गया। तब हम ये बोलेंगे कि इतना बड़ा लड्डू का जो छोटा छोटा टुकड़ा हुआ तो कितना लड्डू का टुकड़ा बना, कितना छोटा लड्डू बना। तो हम क्या करेंगे, जो छोटा जो लड्डू बना उसका वॉल्यूम निकालेंगे और बड़ा वाला का वॉल्यूम है भागा दे देंगे, आंसर आ जाएगा। तो मतलब द नंबर ऑफ क्या है, cone, number of cone, cone की संख्या क्या होगी, नंबर ऑफ कोन बराबर क्या हो गया, volume of sphere upon volume of cone. यानी कि इस गोले का आयतन में इस शंकु के आयतन से अगर हम भाग दे देंगे तो जो संख्या आएगा, जो वैल्यू आएगा वही हमारा होगा। जैसे यहां पर अगर हम बनाएंगे तो क्या आएगा, इस sphere का वॉल्यूम क्या होता है दोस्त, four by three pi r cube, r cube है तो कितना हो जाएगा, ten point five into ten point five into ten point five upon volume of the cone क्या होता है, याद होगा हम लोग का सेकेंड वीडियो क्षेत्रमिति पार्ट टू याद होगा, उसमें हम लोग क्या लिखे थे, one by three pi r square, इसका आर कितना है, three point five, three point five into three point five into H, H क्या दिया हुआ था दोस्त, तीन सेंटीमीटर, तो तीन। अब इसको काट पीट के छोटा कर दिया जाए, थ्री से थ्री कट हो गया, पाई से पाई कट हो गया दोस्त, यहाँ से एक डेसिमल से ये हट गया, एक डेसिमल ये हट गया, तो यहाँ का भी एक डेसिमल हटा दिए, यहाँ का भी एक डेसिमल हटा दिए, तो थर्टी फाइव थ्री जा one hundred five, thirty five three जा वन हंड्रेड फाइव, क्लियर है। एक थ्री से एक थ्री गया, अब कुछ जा रहा है देख लीजिए, यहाँ से थ्री थ्री कट गया, पाई खत्म हो गया, थ्री पॉइंट फाइव से एक थ्री गया, थ्री पॉइंट फाइव से एक थ्री गया, थ्री से थ्री एक थ्री गया, बस इतना ही है। आप सबको गुना कर दीजिए, गुना करेंगे तो क्या बचेगा मेरा, four into ten point five into three, कितना होगा दोस्त, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व इंटू अब इसको गुना करेंगे, बारह पंचे साठ, बारह कहीं बारह, एक डेसिमल से गया decimal is equal to one hundred twenty six. कितना हुआ दोस्त? 126 इस तरह के शंकु बनेंगे इसको पिघलाने के बाद। क्लियर है? इसको एक बार देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट आप ले लेंगे इसको, ठीक है। अब इसको हम इरेज करते हैं, आगे हम लोग बनाते हैं। इसमें दोस्त सारा सब जितना भी है सब कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है जो हमारे एग्जाम्स में आए हैं। एग्जाम में जो एग्जामिनर होता है वो चेक करता है कि बच्चे के पास कॉन्सेप्ट है कि नहीं। मतलब जो आप पढ़े हैं, एग्जामिनर ये चेक करता है कि जो आप पढ़े हैं उसका कॉन्सेप्ट आपके पास है कि नहीं। अगर आपके पास कॉन्सेप्ट है, आपको ध्यान में है, it means you are able to handle all the questions. Otherwise क्या होगा दोस्त, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहेगा तो हम लोग फंस जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रॉब्लम देखते हैं। अगला प्रॉब्लम है दोस्त, एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 24 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर है। समचतुर्भुज का परिमाप क्या होगा? समचतुर्भुज यानी क्या बोले थे हम लोग दोस्त? समचतुर्भुज यानी कि रोम्बस, याद होगा आपको। देखिए यहां पे समचतुर्भुज ऐसा होता है जिसका चारों साइड बराबर होता है, याद है ना? चारों साइड बराबर होता है, उसका डायगोनल्स क्या होते हैं? परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं। डायगोनल क्या करते हैं? परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं, यानी कि दोनों आधा आधा होगा। तो कितना दिया हुआ है? 24 सेंटीमीटर, यानी ये 12 सेंटीमीटर हो जाएगा, ये भी 12 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। और ये 10 सेंटीमीटर है तो ये 5 सेंटीमीटर हो जाएगा, ये भी 5 सेंटीमीटर हो जाएगा। क्लियर है? तो अब बोलता है इसका परिमाप बताइए। परिमाप कैसे निकलेगा दोस्त? परिमाप निकालने का मतलब है कि हमको इसका साइड चाहिए। We need the side of this rhombus. कैसे मिलेगा? साइड निकालना है, क्या करेंगे? ये 12 दिया हुआ है, ये 5 दिया हुआ है, तो पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे दोस्त। पाइथागोरस थ्योरम लगाने से क्या होगा? पाइथागोरस थ्योरम लगाने से ये हो जाएगा कि हमको साइड मिल जाएगा। कैसे लगाएंगे? Side is equal to, side is equal to क्या हो जाएगा? रूट अंडर 12 का square प्लस 5 का square. कैसे बन जाएगा? 144 plus 25, it becomes 169 and the square root of 169 is 13। 13 निकलेगा दोस्त, ठीक है। 13 निकल गया, ये निकल गया 13 सेंटीमीटर, ये निकल गया 13 सेंटीमीटर। तो इसका पेरीमीटर क्या होता है? 4 इंटू साइड होता है, हम लोग पढ़े थे। तो क्या हो गया? 4 इंटू 13, it becomes 52 centimetre. ये आंसर हो गया दोस्त। क्लियर है? अगला प्रॉब्लम देखें।
हाँ, एक प्रॉब्लम ये बोलता है दो बेलन के आय, अ, आधारों के अर्धव्यास थ्री इज टू फोर के रेशियो में है। दो बेलन है, ठीक है, दो बेलन है। दो के दोस्त, सबसे पहले अगर आप उसका फोटो बना लेंगे ना तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा, बहुत हेल्प करता है फोटो बनाने से, आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। स-, अ, प्रॉब्लम देखते ही आपको सॉल्व करने लायक आप हो जाते हैं। इसके आधार के अर्धव्यास, अर्धव्यास बोले तो रेडियस थ्री इज टू फोर है। मान लो अगर ये थ्री है तो ये कितना है, फोर है, थ्री इज टू फोर के रेशियो में है। और इनका हाइट जो है फोर इज टू थ्री के रेशियो में है, ये फोर है तो ये थ्री है, ठीक है। तो ये क्या बोलता है, उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा। अब कुछ नहीं करना है, इनका आयतन का फॉर्मूला रख देना है, दैट्स ऑल। तो क्या करेंगे, आयतन क्या होता है, पहले इसका लेंगे फिर इसका ले लेंगे, क्लियर है। तो इसका अगर हम वॉल्यूम लेंगे, अगर मान लेते हैं cylinder वन है, ये cylinder टू है, तो volume of cylinder one upon volume of cylinder two, clear है। तो cylinder वन का वॉल्यूम क्या होता है, four upon three into pi R, sorry अरे ये, ये नहीं, वन बाई थ्री ना दोस्त, one by three pi R square, R क्या है इसका, थ्री है, तो थ्री इंटू थ्री कर देंगे, इंटू एच कितना है, फोर कर देंगे, upon one by three pi, इसका देखेंगे आर क्या है, फोर इंटू फोर, हाइट क्या है दोस्त, थ्री। काटा पीटी शुरू कर दें, कट गया, ये कट गया, फोर से फोर गया, थ्री से थ्री गया, तो क्या बचा, थ्री अपॉन फोर, यही आंसर हो गया आपका। इसको आप चाहें तो थ्री इज टू फोर लिख दें ऐसे, जैसे आपको मन है वैसे लिख दीजिए, ठीक है, यही आपका ऑप्शन में आंसर होगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम है, नेक्स्ट प्रॉब्लम है, हाँ, एक वर्गाकार खेत का विकर्ण 110 मीटर है दोस्त। एक वर्गाकार विकर्ण का, ए, सॉरी, अ, खेत का विकर्ण 110 मीटर है। फोटो बना लिया जाए। ये क्वेश्चन नंबर टू था। अ, अब तो सीरीज हमको याद नहीं है दोस्त, लास्ट टाइम हम लोग शायद तीन सवाल बनाए थे कि दो बनाए थे, जो भी है आप ध्यान रखिएगा। हम इसको बॉक्स बना दे रहे हैं ताकि आपको क्वेश्चन देखते ही समझ में आ जाएगा, जो जो प्रॉब्लम है आप देख लेंगे, आपको प्रॉब्लम समझ में आता जाएगा, ठीक है। नंबरिंग तो हमको ध्यान में नहीं रहा दोस्त। अब इसमें क्या है, एक वर्गाकार खेत का विकर्ण, वर्गाकार खेत बोले तो एक वर्ग बना लेते हैं, इसका विकर्ण है, विकर्ण की लंबाई कितनी है दोस्त, 110 मीटर्स। तो बोलता है कि इसका क्षेत्रफल क्या होगा। क्षेत्रफल कैसे निकालिए, क्षेत्रफल के लिए क्या चाहिए हमको, साइड चाहिए। बिना साइड का क्षेत्रफल नहीं निकल सकता, क्योंकि साइड square चाहिए होगा इसका एरिया, तो हमको साइड निकालना है। तो आपको याद होगा हम लोग क्या पढ़े थे टू डी में, अगर आपको, अ, हम लोग टू डी जो हम लोग का फर्स्ट mensuration का चैप्टर था, सारा दोस्त हम आई बॉल में डाल देंगे, इसका आई बटन में आप देखते रहिएगा अकॉर्डिंगली मिला के। तो इसमें क्या होता है कि आप यहाँ पे, अ, अगर निकालेंगे तो क्या निकल जाएगा, डायगोनल is equal to क्या होता है? Root two into side, root two into side होता है। तो डायगोनल कितना दिया हुआ है? 110 is equal to root two into side. तो साइड बराबर क्या होगा? 110 अपॉन रूट टू। ये आपको निकल गया, साइड निकल गया। अब इसका क्या नहीं पूछ रहा है हमसे? एरिया पूछ रहा है। हमसे क्या पूछ रहा है ये? इसका क्षेत्रफल निकालिए। तो क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे दोस्त? क्षेत्रफल इजकल टू क्या होता है? इसका एरिया क्या होगा? एरिया इजकल टू क्या होता है? साइड square. तो साइड कितना है? 110 अपॉन रूट टू का होल square. तो क्या होगा? 110 upon root two into 110 upon root two. Root two root two क्या हो जाएगा? अब गुना कर दीजिए, ये हो जाएगा 121, ग्यारह ग्यारह एक सौ तीस, दो शून्य, अब बाई फोर, रूट सॉरी टू हो जाएगा। रूट टू रूट टू गुना करेंगे तो टू हो जाएगा। अब इसको डिवाइड कर दीजिए, दो छक बारह शून्य, दो पंचे दस शून्य, sixty fifty metre square, sixty fifty, छः हज़ार पचास। क्लियर है दोस्त? आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। यहाँ इसका बना हुआ सॉल्यूशन है, ये बेलन वाला सॉल्यूशन है, ये आपका square वाला सॉल्यूशन है, ठीक है। ले लीजिए स्क्रीनशॉट, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्त, फिर अगले प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। इसमें क्या है दोस्त कि हम लोग कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेंगे, ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है। एक्चुअली ये प्रॉब्लम हम लोग को क्लास 8, 9, 10 इन सभी में पढ़ना था। जो क्लास 8, 9, 10 में बच्चे पढ़ रहे हैं, अगर जो इस वीडियो को देख रहे होंगे उनके लिए बहुत हेल्पफुल है। पूरा कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है सारा, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप लोग भी सॉल्व कर पाएंगे दोस्त। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बोलते हैं एक क्वेश्चन है, आर अर्धव्यास के अर्धवृत्त के में खींचे गए बड़े से बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। ध्यान दीजिएगा, आर अर्धव्यास मतलब आर रेडियस वाले एक अर्धवृत्त है, आर रेडियस वाला एक अर्धवृत्त है, ऐसे होगा, आर रेडियस है इसका, तो ये भी आर हो जाएगा अगर ये पॉइंट है। तो इसके अंदर में जो सबसे बड़ा हम लोग triangle ड्रॉ कर सकते हैं, कितना बड़ा triangle ड्रॉ कर सकते हैं, ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। और यहां से हम लोग एक परपेंडिकुलर डालेंगे तो कहां पर जाएगा, सेंटर पे हो सकता है। सबसे बड़ा triangle यही बन सकता है, इस अर्धवृत्त के अंदर में सबसे बड़ा triangle यही बन सकता है, यानी कि आर और आर कितना हो जाएगा इसका बेस। अब इसका बोलता है कि इसका एरिया क्या होगा, एरिया कैसे निकालेंगे, एरिया ऑफ triangle क्या, क्या जानते हैं, एरिया ऑफ triangle क्या होता है? One by two into base into height. हम लोग पढ़े थे दोस्त अपने mensuration पार्ट वन में। तो वन अपॉन टू बेस क्या हो गया? R into R plus R क्या हो जाएगा? टू आर. और हाइट क्या हो जाएगा? ये भी तो एक रेडियस ही है ना दोस्त, ये भी रेडियस है तो आर हो जाएगा। टू से टू कट गया, आर square, आर square. ठीक है, सवाल टफ नहीं है दोस्त, बस इस तरह से देता है कि हम लोग उसमें ट्रैप हो जाएं। इसका टारगेट होता है बोर्ड का कि किसी तरह बच्चों को ट्रैप कर दिया जाए। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ट्रैप होने का ऑप्शन खत्म हो जाएगा दोस्त, ध्यान से देखते जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, एक वृत्त की परिधि और अर्धव्यास का अंतर 37 सेंटीमीटर है, तो वृत्त का व्यास क्या है? व्यास के लिए क्या करना पड़ेगा? हम लोग को रेडियस निकालना है, रेडियस को डबल कर देना है, सिंपल। क्लियर दोस्त? क्या करेंगे हम लोग? वृत्त की परिधि, तो सबसे पहले एक फोटो बनाते हैं दोस्त, बिना डायग्राम बनाए दोस्त मजा नहीं आता है। Mensuration का चैप्टर हो, ज्योमेट्री का चैप्टर हो, हाइट एंड डिस्टेंस का चैप्टर हो और उसमें डायग्राम ना बनाया जाए, पॉसिबल नहीं है दोस्त। इसमें क्या है, आर अर्ध, नहीं सॉरी, एक वृत्त है, वृत्त बोले तो ड्रॉ हो गया। इसकी परिधि मान लो अगर इसका रेडियस आर होगा मान लेते हैं, तो इसका बोलता है परिधि, परिधि कितना होता है? पेरीमीटर टू पाई आर, ये हम लोग जानते हैं। और अर्धव्यास, अर्धव्यास मतलब क्या हो गया? Radius, two pi r according to question क्या बोलता है? Two pi r minus r is equal to thirty seven दिया हुआ है। Two pi r minus r यानी कि एक वृत्त की परिधि और अर्धव्यास का अंतर 37 सेंटीमीटर दिया हुआ है। ठीक है, 37 सेंटीमीटर वृत्त का व्यास निकालना है, यानी कि हमको आर अगर पता रहेगा तो हम लोग इसको निकाल सकते हैं। तो कैसे करेंगे, सॉल्व कर देंगे। आर कॉमन ले लीजिए, two pi minus one is equal to thirty seven. अब इसको सॉल्व कीजिए, आर इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, two into twenty two upon seven minus one is equal to thirty seven. अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, इसको एलसीएम ले लीजिए दोस्त, बाईस दूना चौवालीस, सात गया तो क्या हो जाएगा इसको चौवालीस माइनस सात अपॉन सात, तो इसमें जाएगा तो सैंतीस हो जाएगा। R into thirty seven upon seven is equal to thirty seven. तो आर सॉल्व करेंगे तो सैंतीस से सैंतीस कट जाएगा, तो आर बराबर सेवन सेंटीमीटर। सेंटीमीटर है कि मीटर में है दोस्त, देख लेते हैं एक बार। आ, सेंटीमीटर में है, सेंटीमीटर हो गया। अगर आर हो गया थर्टी, आर हो गया सेवन, तो डायमीटर क्या होगा, टू आर, दो गुना सात बराबर चौदह सेंटीमीटर। ये हमारा आंसर हो गया। क्लियर है दोस्त? हम यहाँ पर बॉक्स बना दे रहे हैं, ठीक है, अगला जो प्रॉब्लम है आप इसको ध्यान से देखिएगा और नोट करते चले जाइएगा। ठीक है, पहले आप समझ लीजिए, बाद में इसको अब बनाइएगा। पहले समझना जरूरी है दोस्त, कॉपी अभी नहीं करिएगा, पहले पूरा समझिएगा, वीडियो को पॉज कीजिएगा, उसके बाद इसको देख के कॉपी कीजिएगा। पहले समझिए। 3 सेंटीमीटर अर्धव्यास वाले तांबे के गोले की को पिघलाकर 0.2 सेंटीमीटर व्यास वाले एक तार में परिवर्तित किया गया है। ठीक है, तो तार की लंबाई क्या होगी दोस्त? क्वेश्चन है, सबसे पहले क्या है, अर्ध व्यास वाले तांबे के गोले, ये तांबा गोला है दोस्त, यानी कि ये समझ लीजिए कि ये गोला है, इसका ये रेडियस है, क्या बोलता है, 3 सेंटीमीटर। ये कितना दिया हुआ है, 3 सेंटीमीटर। इसको पिघलाकर एक वायर बनाना है। देखिए वायर कैसा दिखता है, अगर वायर अगर ऐसा ऐसा है, ऐसा ही वायर होगा मोटे तौर पे। अगर इसको तो हल्का सा तो मोटा भी होगा ना, अगर मोटा नहीं होगा तो इसका हम लोग को ये मेजरमेंट क्यों दिया हुआ है, मेजरमेंट बोलता है 0.2 सेंटीमीटर का, यानी तार थोड़ा मोटा है, थोड़ा मोटा है, थोड़ा ज्यादा नहीं, थोड़ा सा। तो इसका जो ये जो दिया होगा ना, ये 0.2 सेंटीमीटर दिया होगा। थोड़ा बड़ा लिखते हैं दोस्त, आपको नहीं दिखेगा शायद, 0.2 सेंटीमीटर आपको दिखेगा। इसका क्या है, व्यास है, 0.2 सेंटीमीटर व्यास वाला एक तार बनाया गया है, यानी 0.2 सेंटीमीटर इसका व्यास दिया हुआ है। तो इसका रेडियस क्या हो जाएगा, बाई 2, तो 0.1 सेंटीमीटर हो जाएगा इसका रेडियस। ठीक है, 0.1 सेंटीमीटर हो जाएगा। अब एक चीज ध्यान दीजिए, अभी आपको थोड़ा देर पहले एक प्रॉब्लम में बताए थे, इसका वॉल्यूम तो सेम रहेगा ना, जितना आपका ये गोला का जो वॉल्यूम है और ये जो वायर का वॉल्यूम है, दोनों तो बराबर ही होगा ना। और पूछ रहा है तार की लंबाई, तो दोनों का वॉल्यूम बराबर कर देते हैं। तो दोनों का वॉल्यूम बराबर करेंगे तो क्या होगा, इस sphere का वॉल्यूम क्या हो गया, four upon three pi R cube है, तार कितना है, 3 है, 3 दिया ना दोस्त, 3 सेंटीमीटर अर्धव्यास है। ठीक है, तो 3 इंटू थ्री इंटू थ्री हो गया। अब बोलते हैं तो तार का भी वॉल्यूम तो बराबर ही होगा। तार क्या है, एक cylinder के फॉर्म में होगा, एक पतला सा cylinder के फॉर्म में होगा। जैसे मान लेते हैं यही पतला तार होता, तो किस तरह फॉर्म में है, cylinder के फॉर्म में है। तो इसका वॉल्यूम क्या होगा, pi R square, R square मतलब 0.1 इंटू 0.1 इंटू एच। यही तो निकालना है, तार की लंबाई, तार की लंबाई निकालना है। तो अब क्या होगा, एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, four upon three into pi into three into three into three upon zero point one into zero point one. ठीक है, 3 से 1 3 गया और पाई से पाई गया, और 0.1 और 0.1 के दो शून्य ऊपर में हम लोग लगा दिए। क्लियर है। अब 1 1 तो वैल्यू 1 ही रहेगा। अब जो बचा सो गुना कर दीजिए, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, फिर दो शून्य लग जाएगा दोस्त, ये उसका सेंटीमीटर हो जाएगा।
ये आंसर हो गया आपका, ठीक है। कोई सवाल टफ नहीं है दोस्त, सब सवाल बउआ बउआ टाइप सवाल है। एग्जाम में ऐसा ही सवाल आता है, थोड़ा सा ध्यान देंगे हम लोग, सब सवाल बनेगा। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लें, फिर अगला एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं दोस्त, ठीक है। उसके बाद आप इसको कॉपी कीजिएगा आराम से, पहले समझ लीजिए, उसके बाद इसको कॉपी करेंगे हम। इसका सारा वीडियो के साथ इसका प्रॉब्लम का हम फोटो निकाल के डालते जाएंगे दोस्त, ठीक है। क्वेश्चन का चिंता नहीं कीजिएगा, क्वेश्चन आपको मिल जाएगा साथ में, इस वीडियो के साथ में ही सारा क्वेश्चन मिलेगा आपको। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हम लोग हैंडल कर रहे हैं इसको। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही टिपिकल टाइप का क्वेश्चन है। इसको लास्ट क्वेश्चन देखिएगा। यदि एक आयताकार बक्से की तीनों बीमों का योगफल 12 सेंटीमीटर है और कुल पृष्ठ क्षेत्रफल 94 सेंटीमीटर है। सबसे पहले एक बक्सा है, यानी कि cuboid फॉर्म में है, cuboid फॉर्म में है दोस्त, यानी कि ऐसा कुछ बक्सा होगा, बक्सा कुछ इस फॉर्म में होगा, ठीक है। तीनों बीम, तीनों बीम का तुमको मालूम नहीं है तो क्या होगा, एल बी और एच, ए मान, सॉरी इसको बी मानिए और इसको एच मानिए, एल बी एच है। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि कहाँ गया, हम्म, एक आयताकार बक्से की तीनों बीमाओं का योगफल 12 सेंटीमीटर है, यानी कि L plus B plus H is equal to 12 centimetre, L plus B plus H is equal to 12 centimetre given है। ये क्या है, गिवन है, ठीक है। और बोलता है इसका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल 94 सेंटीमीटर है, यानी TSA क्या दिया हुआ है, TSA बराबर 94 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो पूछता क्या है, उस बक्से के भीतर रखे जाने वाले सबसे लंबे छड़ की अधिकतम लंबाई क्या हो सकती है। हम आपको क्या सिखाए थे, अगर कोई कमरा होता है तो उसमें सबसे लंबा क्या रख सकते हैं, डायगोनल रख सकते हैं। सबसे लंबा क्या रख सकते हैं, डायगोनल। तो हमको डायगोनल के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको एल बी और एच चाहिए। क्लियर है दोस्त, एल बी और एच चाहिए, जब तक नहीं मिलेगा हम उसका लंबाई नहीं निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालेंगे, हमारे पास TSA दिया हुआ है और हमारे पास क्या दिया हुआ है, क्या बोलते हैं, L plus B plus H equal to दिया हुआ है। तो क्या करना है अपने को, ध्यान दीजिएगा, यानी कि अपने को निकालना है L plus B plus H दिया हुआ है और अपने को total surface area, total surface area formula क्या होता है, two into L B plus B H plus L H बराबर 94 दिया हुआ है।
क्लियर है? वही है हमारा क्वेश्चन, कहाँ चला गया भाई? हाँ, तो क्या बोलते हैं हम लोग कि छड़ की अधिकतम लंबाई क्या होती है? छड़ की अधिकतम लंबाई लेंथ क्या होगा? Root under L square plus B square plus H square, यही होता है ना दोस्त। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा? A square plus B square plus C square का फॉर्मूला होता है इसका L plus B plus H bracket में होगा और माइनस होगा two into L B plus B H plus L H. ये फार्मूला होता है दोस्त, ये ध्यान में रखिएगा। A square plus B square plus C square का फार्मूला ये होता है। अब कुछ नहीं करना अपने को, यहाँ पर वैल्यू पुट कर देना है, यहाँ square होता है। क्लियर है? अब यहाँ पर क्या होगा, ट्वेल्व का square minus two into ninety four, two नहीं होगा, इस फार्मूला का ना वैल्यू दिया हुआ है, इतना का पूरा वैल्यू दिया है नाइन्टी फोर, यानी कि कितना हो गया, root under one forty four minus ninety four. इसको और माइनस करेंगे कितना होगा, चार से चार गया जीरो, नौ पाँच चौदह पचास, रूट अंडर फिफ्टी। अगर इसको हम लोग और ज़्यादा छोट छोटा करेंगे तो क्या हो जाएगा, पच पचे पच्चीस दूनी पचास। इसको आप क्या करेंगे, ऐसे कर सकते हैं, रूट अंडर पाँच इंटू पाँच इंटू दो कर सकते हैं, यानी कि इसको अगर आप तोड़ेंगे तो फाइव रूट टू सेंटीमीटर आ जाएगा। तो सही आपका आंसर हो गया। क्लियर है? इसको ध्यान से देख लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे दोस्त। अब हम लोग क्या करते हैं, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे और कुछ और प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगर आपके पास कोई प्रॉब्लम है जो कि आपको दिक्कत हो रहा है सॉल्व करने में इस Mensuration से संबंधित, तो आप क्या कीजिए ना, कुछ करना नहीं है, बस उस प्रॉब्लम का फोटो निकालकर कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए और हम उसका सॉल्व करने का ट्राई करेंगे दोस्त। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। ध्यान से देखिएगा, अगर कहीं दिक्कत होती है तो वीडियो को आगे पीछे करके दोबारा से दोबारा देख लीजिएगा। प्रॉब्लम हमको नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा टफ होगा, आपको पढ़ने में मजा आएगा दोस्त। ठीक है, प्रैक्टिस कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय दोस्त।